एक अच्छा घर आपका संसार होता है। आपका संसार बोलने का मेरा तात्पर्य है आपके संसार यानी आपके फैमिली वाले रहते हैं आपके अच्छे घर में, तो वही आपकी एक दुनिया बन जाती है और उस दुनिया के आसपास सारी चीज़ें होनी चाहिए। सारी चीज़ें बोलने का तात्पर्य मेरा ये है कि अगर आपके घर में बच्चे हैं तो उनके लिए स्कूल्स होनी चाहिए पास में, बच्चे से कोई बड़े हैं तो उनके लिए कॉलेज होने चाहिए पास में, आप हैं तो आपके लिए अच्छी कंपनी होनी चाहिए जहाँ पे आप जॉब कर रहे हो, या आप you know self employ भी हो तो आपके लिए एक अच्छी ऐसी जगह होनी चाहिए जहाँ पे आप ऑफिस खुद का लो, जहाँ पे खुद का ऑफिस बनाओ। अगर आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं जिनको कोई प्रॉब्लम है इन टर्म्स ऑफ हेल्थ, तो उनके लिए हॉस्पिटल, मेडिकल स्टोर सारे पास में होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें सोच के मैं एक ऐसी जगह आपको अपार्टमेंट दिखा रहा हूँ, थ्री बी एच के का अपार्टमेंट का टूर देने वाला हूँ, जो कि सारी चीज़ें हैं। लोकेशन खुद में एक प्रीमियम लोकेशन है। थ्री बी एच के अपार्टमेंट चौदह सौ का कारपेट मैं आपको दिखाने वाला हूँ और प्राइस इसका होने वाला है एक करोड़ नब्बे लाख रुपए से स्टार्ट। प्री लॉन्च फेज में है तो आपको जो इनिशियल बताऊं, जब भी कोई प्रोजेक्ट बनता है तो सबसे पहले जो पहला पार्ट होता है वो प्री लॉन्च होता है, यानी लॉन्च करने के पहले का पार्ट। तो उस समय जो प्राइस होते हैं ना किसी भी प्रोजेक्ट के कम होते हैं। जैसे एक बार लॉन्च हो जाएंगे तो उसके प्राइस स्टेप बाय स्टेप बढ़ते जाएंगे। आपने सुना होगा कि जब कोई भी प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ तो शायद उसकी प्राइस एक करोड़ रुपए थी, और जब बन गया, डेढ़ दो साल चले गए, यानी आधा ही बना वो प्रोजेक्ट, तो उसकी प्राइस डेढ़ करोड़ हो गई। तो इसको एप्रिसिएशन कहते हैं। तो अगर आप प्री लॉन्च में लेते हो कोई भी प्रोजेक्ट, आपके लिए वो बेस्ट ऑप्शन है। तो ये अपार्टमेंट आपको देखना चाहिए अगर आप three B H K apartment Balewadi location में देख रहे हैं तो। यहाँ पे मैं आज जो आपको टूर देने वाला हूँ, चौदह सौ का कारपेट है। इसमें दो वेरिएंट है थ्री बी एच के के, एक ग्यारह सौ के हैं और एक चौदह सौ के हैं। तो मैं सबसे पहले आपको अपार्टमेंट दिखाता हूँ स्टार्ट से, तो प्लीज कम। एंट्रेंस पे जो आपको डोर हमेशा मैं दिखाता हूँ, बताता हूँ कि ये डोर मिलने वाली है, बट इसकी जो लेंथ है ना डोर की, आपको शायद दूसरे अपार्टमेंट में मैंने नहीं दिखाई होगी। और ये जो आपको डिजिटल लॉक मिल रही है, ये एक हाई एंड प्रोडक्ट है, जिसमें आप इसको कार्ड के थ्रू, पासकोड के through, you know thumb impression के थ्रू आप खोल सकते हो। और जैसे अंदर आते हैं तो ये आपकी आ जाती है आपकी लॉबी। एग्जैक्टली इस तरीके से डेकोरेट कर सकते हो। फ्रैंकली बताऊं, प्री लॉन्च में है तो अभी ये जो अपार्टमेंट है इसको फर्निश नहीं किया गया है, काम चालू है। बट आपके लिए मैंने ये अपार्टमेंट लेके आया हूं कि पहले मैं आपको दिखाऊं, आप आके देखो, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही कम, यानी सत्तर से अस्सी इन्वेंट्री पहले प्री लॉन्च में लॉन्च कर रहे हैं। अपार्टमेंट अच्छा है, इस वजह से मैंने सोचा पहले हमारे व्यूअर्स को ये मौका मिले। तो ये है आपकी एंट्रेंस लॉबी, एग्जैक्टली इसकी साइज दे दूंगा। अब आ जाइए, अब देख लो, ये है आपकी लिविंग एंड डाइनिंग स्पेस।
This is your living and dining space. कैसा होना चाहिए एक लिविंग एंड डाइनिंग? ऐसा ही होना चाहिए, साइज ऐसी होनी चाहिए। फर्नीचर तो आप कहीं से भी ले आओगे, बट साइज कहां से लाओगे? जहां पे देख रहे हो अच्छी खासी सोफा, सामने टेलीविजन। अगर मैं सोफा पे बैठता हूं और सामने देखता हूं तो जो मेरी डिस्टेंस है टेलीविजन टू सोफा काफी अच्छी खासी है, और देख सकते हैं काफी अच्छी खासी सिटिंग की व्यवस्था भी की गई है। ये है आपके लिविंग स्पेस और ये dining. Living and dining combine है, दोनों का साइज मैं देने वाला हूं आपको, स्क्रीन पे आपको दिख जाएंगे, बट आपके संसार के लिए ना इससे अच्छा ऑप्शन शायद ना मिले। चौदह सौ का carpet, three B H K apartment, इतनी बड़ी सी आपकी डाइनिंग, और यहाँ पे स्टोरेज काइंड ऑफ जो यहाँ पे लगेगा आपका, ठीक है। तो ये अभी थोड़ा सा मैशअप है क्योंकि अभी कैसा ना फर्निश किया जा रहा है, हुआ नहीं अभी तक। आप जैसे अंदर आए आपको लिविंग एंड डाइनिंग दिख गई, इसके राइट हैंड साइड में आ रही है किचन स्पेस। तो ये है आपकी किचन। आप दूर से अगर देखो तो किचन कैसी आपको लग रही है साइज में, नीचे क्लोज कैबिनेट किए गए हैं, ऊपर क्लोज कैबिनेट है, प्लेटफॉर्म काफी अच्छी है, ऑथेंटिक है। यहाँ पे आपको एक मिल जा रही है <laughs> सिंक। क्वालिटी वाइज आप चेकआउट कर सकते हो। क्या है ना, घर आपको हर जगह मिल जाएगा, क्वालिटी शायद ना मिले। जैसे हर पीली चीज सोना नहीं होती, तो हर अपार्टमेंट एक जैसा नहीं होता। तो ये आके आपको देखना चाहिए। ये जो स्पेस देख रहे हो ये है आपकी रेफ्रिजरेटर के लिए स्पेस। बाकी चीजें अभी आप यहाँ पे लगा सकते हो। इसके साथ आ रही है आपकी एक ड्राई बालकनी, जिसको हम लोग कहते हैं यूटिलिटी सेक्शन। तो आके देख लो है कैसी, कैसी का मतलब साइज देख लो, ये है साइज, ऊपर से enclose like this, premium feeling यहाँ पे भी दिया गया है। साइज काफी अच्छी है, स्क्रीन पे आपको साइज मिल जाएंगे। यहाँ पे आपकी आ जा रही है वॉशिंग मशीन, इनफ स्पेस है आपके क्लॉथ हैंगर के लिए, सामने से वेंटिलेशन आएगा। और ये एक हाईवे टच प्रोजेक्ट है, काइंड ऑफ हाईवे टच मैं कह सकता हूँ कि आपकी कनेक्टिविटी हाईवे से काफी अच्छी होने वाली है। आइए, ये तो आपको लिविंग एंड डाइनिंग दिखाया था। अब मैं लेफ्ट हैंड साइड में आता हूं, तो पहले आपको बेडरूम में लेके चलता हूं। तो ये है आपका बेडरूम नंबर वन। आप देखो बेडरूम नंबर वन में बेड की साइज एंड यहाँ पे एक बड़ी सी चेयर लगाई गई है। इंटीरियर किया जा रहा है दोनों साइड में, बट आपको कैसा है ना कि अभी इंटीरियर कंप्लीट नहीं हुआ है, आपके सैंपल फ्लैट का जो काम है कंप्लीट नहीं हुआ है, बट आप देख सकते हैं स्पेस साइज इनफ है। जैसा कि मैंने बताया था कि आपकी जो डोर की लेंथ है काफी अच्छी है। यहाँ पे आपकी जो चेयर आ रही है काफी बड़ी चेयर आ रही है। इस साइड में आपकी वार्डरोब आ रही है, ऑलमोस्ट फुल लेंथ में है, इसकी डेप्थ अच्छी खासी है, डेढ़ फुट से दो फुट के आसपास की है, ठीक है। ये है आपका बेडरूम नंबर वन, जिसको आप बना सकते हो कॉमन बेडरूम। पता है कॉमन बेडरूम हम देते हैं या तो किड्स बेडरूम बनाते हैं, तो ये कॉमन बेडरूम इतना बड़ा है। नाउ अब हम चलते हैं आपके कॉमन वॉशरूम की तरफ। तो जैसे आप निकलते हो यहाँ पे आ रही है आपकी कॉमन वॉशरूम।
पहले आ रही है आपकी वॉश बेसिन, इस साइड में आ रही है आपकी कमोड एंड ये है आपका शावर सेक्शन। साइज हो तो ऐसी, घर हो तो ऐसा। अब मैं ये बताना चाहूंगा कि आप मुझे कॉल करो, स्क्रीन पे नंबर दिए गए हैं, ये सारी फिटिंग्स के बारे में पूछो, एग्जैक्टली ये साइज कितनी है वो पूछो, कमोड के बारे में पूछो, जो आपको फिटिंग्स मिल रही है उसके बारे में पूछो। सारे टूर्स मैं आपको करा रहा हूं, बट आप मुझसे इसके बारे में जितनी जानकारी लोगे ना मुझे बड़ा अच्छा लगेगा। बालकनी जो आपको मिलने वाली है वो लास्ट में दिखाऊंगा क्योंकि वो एक मास्टरपीस बालकनी है। Please come. ये है आपका बेडरूम नंबर टू। बेसिकली जैसे कि मैंने आपको बताया कि अभी कैसा है ना, सैंपल फ्लैट का काम पूरा हुआ नहीं है, बट मैं आपके लिए दिखाने लाया हूं क्योंकि मुझे ये अपार्टमेंट काफी अच्छा लगा। जहाँ पे आप बेड देख सकते हो, बड़ी बेड है, यहाँ पे आपको टेलीविजन शेल्फ विद टेलीविजन लगाई गई है, इनफ स्पेस है, क्वालिटी अच्छी है, जो मिल रहे हैं आपको डोर्स वगैरह वो काफी अच्छे मिल रहे हैं। यहाँ पे नीचे एज it is रहने वाला है, ऊपर वाला मूव कर सकते हो, बट हाँ जो टफन ग्लास है ना वो भी लगभग बारह एम एम का है हर जगह, तो वो आप आएंगे तो मैं आपको एक एक्सपीरियंस करा सकता हूँ। एंड वन मोर थिंग, यहाँ पे आपको जो वार्डरोब आ रही है आप खुद देखो कितनी डेप्थ है, ये आप मुझे खुद बता सकते हो कितनी है, कमेंट सेक्शन में जाके बताओ, स्क्रीन पे नंबर है उसके ऊपर कॉल करके बता सकते हैं। नाउ ये है इसका अटैच वॉशरूम। जैसे कि मैंने बताया था आपको डोर इसकी लेंथ के बारे में, तो ये है इसकी लेंथ, एग्जैक्टली सारे सेम है। जैसे आप अंदर आ रहे हैं तो पहले आ रही है आपकी वॉश बेसिन, मिरर लगाया गया है, यहाँ पे आ रही है आपकी कमोड एंड ये है आपका शावर सेक्शन। जैसा कि मैंने अभी दूसरे वॉशरूम में बताया, आप मुझे कॉल करो, इसकी फिटिंग्स के बारे में पूछो, इसकी एग्जैक्ट साइज पूछो, मैं आपको बताऊंगा। एक फोर्टीन हंड्रेड कार्पेट balewadi लोकेशन में, एक थर्टी सिक्स स्टोरी बिल्डिंग में you know कैसा है ये मैं आपको दिखा रहा हूं। आप सेकंड बेडरूम से निकले तो ये है आपका थर्ड बेडरूम, जस्ट इसके पास थर्ड बेडरूम आ रही है। आइए, जो आपको बालकनी मिलने वाली है ये है आपका थर्ड बेडरूम। बेसिकली आप इसको बना सकते हैं मास्टर बेडरूम। जो मैं आपको बालकनी दिखाने वाला हूं वो एक रनिंग बालकनी होने वाली है, जिसको आप एक्सेस लिविंग से भी कर सकते हो एंड आपके थर्ड बेडरूम से भी कर सकते हो। तो मैं लिविंग की बालकनी एक साथ दिखाऊंगा क्योंकि वो एक अपना मास्टरपीस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी जो बेड है साइज कैसी है, आपकी वार्डरोब है उसकी डेप्थ कैसी है, लाइक this, ये इसकी डेप्थ है। आप मुझे कमेंट करके बताओ कि ये कैसी लग रही है, क्या साइज लग रही है आपको, क्या आप ऐसा घर लेना चाहोगे? इसके साथ आ रही है आपकी अटैच वॉशरूम।
वॉश बेसिन विद स्लैब, तो स्टोरेज बन गया आपका। यहाँ पे आपकी कमोड आ गई एंड यहाँ पे आ गए आपके शावर सेक्शन। फिटिंग्स के बारे में जो भी जानकारी चाहिए आपको कॉल करना होगा। एंड now अब हम चलते हैं आपके लिविंग से बालकनी की ओर। अब हम चलते हैं लिविंग से बालकनी की ओर। तो ये है आपका एक, इसको डेक कह लीजिए, स्काई डेक, क्योंकि I know आप ऊपर का मजा लेना चाहते हैं। अगर आप फील करो पच्चीस फ्लोर पैंतीस फ्लोर पे हो, ऐसी स्काई डेक पे क्या फील करोगे, सामने क्या दिखेगी? यही होता है अपने घर संसार, यानी अपनी दुनिया को एक अलग फील कराना, यानी अपने फैमिली को, यानी आपके फैमिली को अलग फील कराना। मुझे नहीं लगता इससे कोई बेटर ऑप्शन मिल सकता है। अगेन मैं बताऊं, मैंने हमेशा दिखाया टफन ग्लास वगैरह की है ये, बट ये एग्जैक्टली बताऊं बारह एम एम का है। शायद आपके लिए टेक्निकल हो, समझ में ना आए तो आप मुझे कॉल करके बताएंगे तो मैं इसमें और दूसरों में डिफरेंस बता सकता हूं। ऊपर जैसा देख रहे हैं बहुत अच्छी नक्काशी की गई है। और घर जो होता है ना, पूरी जिंदगी की जमा पूंजी होती है, तो उसको ना सही जगह इन्वेस्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये सही जगह मुझे लग रहा है, तो आप स्क्रीन पे नंबर दिए गए हैं, आप जाकर हमें कॉल करें। मैं आपसे मिलता हूँ साइट विजिट पे। इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन आपके बनते हैं तो आप कॉल करें, कमेंट सेक्शन में बताएं। मैं आपसे या आपकी फैमिली किसी के भी कोई भी क्वेश्चन है तो मैं उसका जवाब देता हूँ। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.